जहां Adani वहां Modi, और जहां Adani Modi वहां घोटाले। और अब एक बार फिर Modi जी अपनी दोस्ती निभाने के लिए, या यूं कहें कि Adani जी एक और नया घोटाला करने के लिए तैयार है। Modi सरकार ने राज्यों के बिजली विभागों को पत्र लिखा है जिसमें यह कहा गया है कि जल्द से जल्द विदेशी कोयला खरीद ले। Modi सरकार विदेशी कोयला खरीदने का ये दबाव क्यों डाल रही है, इसका जवाब हम सबको पता है, क्योंकि हाल ही में आई रिपोर्ट्स में बताया गया है कि पीएम Modi के मित्र Adani विदेशी कोयले से कैसे पैसा बना रहे हैं। लेकिन इस खत पर बिजली विभागों का कहना है कि हमारे पास पर्याप्त कोयला है, विदेशी कोयला महंगा होता है और उसे खरीदेंगे तो बिजली के दाम बढ़ जाएंगे। पर गौर करने वाली बात यह है कि 2016 में पीयूष गोयल जी ने घोषणा की थी कि Bharat 3 से 4 वर्षों में कोयला आयात समाप्त कर देगा। तब सीआईएल 600 मिलियन टन से कम उत्पादन कर रहा था, लेकिन 2017 और 20 के बीच सीआईएल का उत्पादन ज्यादातर स्थिर रहा। वित्त वर्ष 2022 में सीआईएल ने केवल 622 मिलियन टन कोयले का उत्पादन किया। अधिक चौंकाने वाली बात तो ये है कि 2016 में सीआईएल के पास 30,000 करोड़ रुपए से अधिक का नकदी भंडार था। इसका उपयोग सीआईएल के विशाल भंडार से उत्पादन बढ़ाने के लिए किया जाना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं किया गया और इसके बजाय सीआईएल के नकद भंडार को भाजपा सरकार द्वारा लाभांश के रूप में ले लिया गया। संभवतः 2017 और 20 के बीच राजस्व में गिरावट के कारण बढ़ते राजकोषीय अंतर को पाटने के लिए। Bharat के पास तीन सौ बावन बिलियन टन का विश्व का चौथा सबसे बड़ा कोयला भंडार है। यदि Modi सरकार ने 2016 से 2020 के बीच बढ़ी हुई कोयला उत्पादन योजना को गंभीरता से लागू किया होता तो आज Bharat बिजली की बढ़ती मांग को पूरा करने के लिए कोयले की कमी से नहीं जूझ रहा होता। लेकिन Modi जी बस एक सूत्र पर काम कर रहे हैं, दोस्त के लिए सब कुछ करूंगा।